अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भागवत में वर्णित है कि शरद पूर्णिमा की रात जब श्री कृष्ण यमुना के तट पर समस्त गोप गोपियों के संग महारास किया करते थे तो सभी गोपियों को श्री कृष्ण के साथ की अनुभूति होती थी। परंतु वास्तविकता में इस प्रसंग का आध्यात्मिक भावार्थ क्या है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
सब आज हम बात करेंगे 24 फरवरी 1986 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है एक बाप दूसरा न कोई। परमात्मा कहते हैं कि कुछ भी हो जाए, चाहे माया के तूफान आए, चाहे लोगों की भिन्न भिन्न बातें आए, चाहे प्रकृति का कोई भी हलचल का नज़ारा हो, चाहे लौकिक व अलौकिक संबंध में किसी भी प्रकार के सरकमस्टांस हो, मन के संकल्पों का बहुत ज़ोर से तूफान भी हो, तो भी एक बाप दूसरा न कोई। बस अब मन की इस दृढ़ संकल्प की स्थिति को थोड़ा स्पष्टता से बताएं, क्योंकि अक्सर इस तरह की परिस्थितियां जब जीवन में आती हैं तो निश्चय सबसे पहले हिल जाता है।
जब भी हम कोई अच्छा मार्ग अपनाते हैं तो उसमें रुकावटें आना संभव है, आती ही हैं।
जी।
इसलिए परमात्मा कह रहे हैं अगर आपका निश्चय मजबूत है, एक बाबा हमारा सहारा है और उसके सहारे से जितनी बातें आती हैं वो सब पार हो जाएंगी। तो चाहे मन की हलचल हो, चाहे लोग कोई बात कहें, चाहे कोई भी प्रकार की प्रॉब्लम्स कहीं से भी आ रही हों, लेकिन अगर विश्वास पक्का है, दृढ़ता का निश्चय है कि परमात्मा हमारा साथी है, और ये जो भी बातें आई हैं आज आई हैं, कल ख़त्म हो जाएंगी।
जी।
बातों को कई बार हम सोच सोच करके बहुत बड़ा रूप बना देते हैं।
हम्म हम्म।
परमात्मा हम सबको कहते हैं बच्चे सोचने की जो आदत है ना, या बोल करके वर्णन करके उस बात को बड़ा करना, ये आप बच्चों के लिए विघ्न रूप है। कोई भी बातें कितनी भी बड़ी आपके सामने आए आएंगी तो सबके सामने आती हैं, चाहे मन की आती हैं, चाहे तन की आती हैं, संबंधों की आती हैं, प्रकृति की आती हैं, बहुत सारे हिसाब किताब हर एक आत्मा के सामने आते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन जो शक्ति संपन्न आत्माएं हैं, जिनको निश्चय है कि हमारा साथी कौन है, स्वयं सर्वशक्तिमान बाप हमारा साथ है, साथ दे रहा है, साथ निभा रहा है, वो उस बात की परवाह नहीं करते, उनका चिंतन और वर्णन नहीं करते।
हम्म।
इसलिए कुछ भी हो, बड़े से बड़ी बात आ जाए तो भी परमात्मा कहते हैं उसको तुम राई बना दो, राई नहीं रुई बना दो, जिससे हवा से भी उड़ जाए वो बात। सोच सोच करके बढ़ाना नहीं और वर्णन करके वायुमंडल नहीं बनाना। तब आपको कहेंगे कि ये निश्चय बुद्धि है और एक बल एक भरोसे के आधार से विजयी हो सकता है।
मतलब इसमें भी ये होता है कि जब इंसान नया नया ज्ञान में चलता है उस समय तो वो परमात्मा को इतनी अच्छी तरह पहचान भी नहीं पाता है और तभी ये परिस्थितियाँ आती हैं।
ऐसे समय पर जो अनुभवी आत्माएं हैं, जिन्होंने इन सब पेपर्स को क्रॉस किया है, उनका साथ और उनके अनुभव का सहारा लेना चाहिए।
जी। जी।
बाबा का निश्चय तो बाद में बैठता है, लेकिन जो साथी हैं जिन्होंने ज्ञान दिया है या जो अनुभवी आत्माएं ज्ञान मार्ग में चल रही हैं, जो प्रवृत्ति में रहते ऐसी अनेक बातों को पार करके आगे बढ़ी हैं, उनके अनुभवों का साथ लेकर के उनके अनुभवों से भी हम आगे बढ़ सकते हैं।
हम्म। जी। जी।
जब तक बाबा में विश्वास और निश्चय पक्का हो, तब तक हम अपने अनुभवी भाई बहनों को साथ लग रख करके उनके अनुभवों से, उनकी प्रेरणाओं से हम आगे बढ़ सकते हैं।
जी। परमात्मा कहते हैं कि निश्चय है, सफलता गले का हार है, एक बाप दूसरा ना कोई, यह है दृढ़ संकल्प। जब एक है तो एक रस स्थिति स्वतः और सहज है। बस अब एक बाप दूसरा ना कोई, ये स्थिति हमारी एक रस स्थिति कैसे बनाती है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
वास्तव में जब हम अनेक चीज़ों में भटक जाते हैं तो हमारी स्थिति भी भटक जाती है।
जी।
परमात्मा कह रहे हैं जब एक बल एक भरोसा, एक में संपूर्ण निश्चय है कि वो सर्वशक्तिमान हमारे साथ है, कोई भी आत्मा मुझे हिला नहीं सकती। एक में अगर पूरा विश्वास है, उसकी शक्ति और विश्वास से हम अपनी स्थिति को एक रस बना सकते हैं। अगर उसमें जरा भी हलचल है, निश्चय में जरा भी परसेंटेज है, तो स्थिति एक रस नहीं रह सकती। इसलिए उसको यथार्थ रीति से पहचान करके परमात्मा कौन है, किसने मुझे अपना साथ दिया है, किसको हमने अपना हाथ दिया है, अगर इस निश्चय के आधार से हम चलते हैं तो स्थिति हिलती नहीं है। परीक्षाएं आती हैं, बातें आती हैं, वो पार हो जाती हैं, क्योंकि साथी स्वयं सर्वशक्तिमान बाप है, उसमें निश्चय है, उसके बल के आधार से हम विजयी बन सकते हैं।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि सर्व संबंध है तो सर्व प्राप्तियां हैं।
सर्व संबंध नहीं तो कोई ना कोई प्राप्ति की कमी रह जाती है। दृढ़ संकल्प करने से आगे पुरुषार्थ में भी विशेष रूप से लिफ्ट मिल जाती है। यह विधि भी विशेष उमंग उत्साह बढ़ाती है।
ये भी एक बहुत अच्छी विधि है कि परमात्मा सर्व संबंधों से संगम पर मिलते हैं, केवल माता पिता के रूप में नहीं है।
जी।
कईयों को ये लगता है माता पिता बंधु सखा स्वामी ये सब संबंध एक से कैसे अनुभव करें।
बिल्कुल।
परमात्मा कहता है जिन संबंधों से जो प्राप्तियां लौकिक में हो रही हैं वो प्राप्तियों का अनुभव मेरे से करोगे तो उन संबंधों में खिंचावट नहीं होगी, खींचेंगे नहीं वो संबंध।
हम्म हम्म।
मान लो आज कोई दोस्त है तो दोस्त को हम अपने दिल की बात को सुनाते हैं, उससे अपने को हल्का करते हैं। क्या हम परमात्मा को अपना खुदा दोस्त नहीं बना सकते? अगर सच्चे दिल से परमात्मा को खुदा दोस्त बना करके बाबा के कमरे में जाएं, दोस्त की रीति से अपने दिल की बात उनको सुना दे तो हल्के हो जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन हम समझते हैं कोई हमें साकार साथ चाहिए, इसकी मदद चाहिए, तो ये संबंधों में अगर जरा भी कहीं रुकावट है, परमात्मा से उन संबंधों का अनुभव नहीं है, तो देहधारी के संबंध आज तो प्राप्ति कराते हैं, कल धोखा भी देते हैं।
बिल्कुल।
इसलिए परमात्मा कहते हैं अगर एक रस स्थिति बनानी है, अपनी स्थिति को ऊंचे से ऊंचा ले जाना है, तो सर्व संबंध एक से जोड़ करके रखो।
हम्म।
जो संबंध तुम भक्ति मार्ग में गाते थे उन सब संबंधों का रस एक से ले सकते हो। जो प्राप्तियां लौकिक संबंधों से होती हैं वो एक परमात्मा से की जा सकती हैं, उसको उसी संबंध से उसी स्नेह से याद करो।
बिल्कुल, मन कहीं ना कहीं किसी न किसी संबंध या साधनों पर आधारित होता है और जब वो साधन नहीं मिलते उसको लगता है कि शायद परमात्मा ही मेरी मदद नहीं कर रहा।
आज हम सभी अपने सर्व संबंधों को लौकिक से देखते हैं, अगर लौकिक से भेंट करते हैं तो किसी संबंध से कोई प्राप्ति, किसी संबंध से कोई प्राप्ति। पिता से अलग प्राप्ति है, शिक्षक से अलग है, गुरु से अलग है, साजन से अलग है, बच्चे से अलग है, तो अलग-अलग संबंधों में बुद्धि भटकी हुई है। संगम युग पर परमात्मा सर्व संबंधों से अपने बच्चों को मिलता आकर के कि जो संबंध लौकिक तुमने बनाए हैं उन सब संबंधों का सार मुझ आत्मा से अनुभव कर सकते हो। परमात्मा के साथ हम जब वो संबंध जोड़ लेते हैं तो सर्व अनुभव हम कर सकते हैं, सर्व प्राप्तियां हो सकती हैं। उसका हमें बीच-बीच में अनुभव करना चाहिए, नहीं तो कोई न कोई हद का संबंध आकर्षित करेगा और फिर बुद्धि भटक जाएगी, एक रस स्थिति नहीं बन सकती।
जी, परमात्मा कहते हैं कि यही ब्राह्मण परिवार की विशेषता है। हर एक यह अनुभव करता है कि मेरा सबसे ज़्यादा स्नेह है और बाप का भी मेरे से ज़्यादा स्नेह है। मेरे को ही परमात्मा आगे बढ़ाता है। इसलिए भक्ति मार्ग वालों ने भी बहुत अच्छा एक चित्र अर्थ से बनाया है। हर एक गोपी के साथ गोपी वल्लभ है।
सिर्फ एक राधे से व सिर्फ आठ पटरानियों के साथ नहीं, हर एक गोपी के साथ गोपी वल्लभ है। तो सब इस चित्र का वास्तविक अर्थ क्या है, थोड़ा स्पष्ट करें।
भक्ति मार्ग में एक महारास का चित्र दिखाते हैं। जब वो पूर्णिमा पूर्णमासी का दिन होता है तो कहते हैं जमुना के किनारे श्री कृष्ण हर गोपी के साथ रास करते हैं, महारास होती है। और उसमें वो चित्र दिखाया गया है, बहुत सुंदर चित्र बनाया है। केवल राधे के साथ श्री कृष्ण हैं या आठ पटरानियों के साथ, ऐसा नहीं है, हर गोपी के साथ दिखाए गए हैं। परमात्मा कहते हैं गोपी वल्लभ तो परमात्मा है, वो निराकार है।
जी।
साकार व्यक्ति ऐसा तो जादू नहीं है जो एक साथ सबके साथ दिखाई दे अनुभव हो, लेकिन निराकार परमात्मा जो सच्चे गोपियों के वल्लभ गोपी वल्लभ हैं, वो हर आत्मा के साथ रहते हैं और उसका अनुभव कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
यही एक विशेषता है इस ब्राह्मण परिवार में जो हर एक समझता है merababa है, और बाबा भी समझता है ये मेरे बच्चे, स्नेह का बहुत अच्छा संबंध बना हुआ है।
जी।
इसी की यादगार भक्ति मार्ग में बनाई गई है। महारास के रूप में हर गोपी के साथ श्री कृष्ण को दिखाया है।
जी।
लेकिन संगम की यादगार है। संगम पर निराकार परमात्मा से हम बच्चे जो स्नेह करते हैं, प्यार करते हैं, हर एक को ये अनुभव होता है बाबा मेरा है और मेरे साथ है। तो ये सूक्ष्म संबंध के आधार से जो साथ का अनुभव होता है, उसको चित्रकारों ने एक श्री कृष्ण के साथ गोपियों को दिखाया है।
हम्म। जी। इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि इस महारास का बहुत बड़ा गायन है। परमात्मा का हर एक से एक दो से ज़्यादा प्यार है। परमात्मा हर एक बच्चे के श्रेष्ठ भाग्य को देख हर्षित होते हैं। कोई भी है लेकिन कोटों में कोई है। पद्मा पदम भाग्यवान है। दुनिया के हिसाब से देखो तो इतने कोटों में से कोई होना।
स्नेह का एक विशेष आधार है हर एक की विशेषता पर ध्यान जाना।
जी।
तो परमात्मा अपने हर बच्चे की विशेषता को जानते हैं। ये कोटों में कोई विशेष आत्माएं हैं, इतनी करोड़ों में से चुनी हुई आत्माएं, भले वो माला के अंदर नौ लाख का भी लास्ट दाना है, लेकिन परमात्मा की नज़रों में विशेष आत्मा है क्योंकि इसने भगवान को पहचाना है।
जी।
निराकार को बिंदु स्वरूप परमात्मा को पहचान लेना और उनके साथ अपना सब संबंध जोड़ लेना, उनके ऊपर अपने आप को न्योछावर कर देना बहुत बड़ी विशेषता है। परमात्मा कहते हैं अगर उसने न्योछावर नहीं भी किया, लेकिन अगर दिल से कहता है merababa, तो ये एक बहुत बड़ी विशेषता है, उसने पहचाना है भगवान को, वो वर्षे का अधिकारी है, इसलिए वो आत्मा कोटों में कोई है, बहुत श्रेष्ठ है, बहुत महान है, इसलिए परमात्मा का उससे सच्चा दिल का प्यार है, स्नेह है, और वो भी अनुभव करता है कि बाबा मेरा है।
बिल्कुल। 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 परमात्मा कहते हैं कि बाप के लिए सभी विशेष आत्माएं हैं।
बाप किसको साधारण किसको विशेष नहीं देखते, सब विशेष हैं। ऐसा विशेषता देखने की इस दृष्टिकोण को थोड़ा सा स्पष्ट करें।
क्योंकि अगर विशेषता नहीं दिखाई देंगी तो स्नेह भी बराबर नहीं रह सकता। इसलिए परमात्मा हर बच्चे की विशेषता को जानते भी हैं और देखते भी हैं। यहाँ तक भी कहते हैं अगर मान लो कोई के अंदर बहुत सारे अवगुण हैं, एक भी विशेषता उस के अंदर है, हाँ जी कहने की है, हिम्मत की है, सच्चे स्नेह की है, अपने आप को समर्पण करने की है, कोई भी विशेषता है, तो परमात्मा की नज़र उसकी कमी और कमजोरियों पर नहीं जाती, उसकी उसी एक विशेषता पर जाती है। ये बहुत विशेष आत्मा है। इसलिए परमात्मा कह रहे हैं हर बच्चा मेरा विशेष है, क्योंकि परमात्मा की नज़र केवल विशेषताओं पर जाती है।
परमात्मा कहते हैं कि सेवा करने से मेजॉरिटी को यह स्मृति में रहता है कि जो हम निमित्त करेंगे अथवा चलेंगे हमको देख और करेंगे, तो यह डबल अटेंशन हो जाता है। डबल अटेंशन होने के कारण डबल लिफ्ट हो जाती है। मतलब इस डबल अटेंशन से डबल लिफ्ट की क्या प्राप्ति होती है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
जो भी हम सेवाएं कर रहे हैं, एक तो हमारा भाग्य बन रहा है ऊंचे से ऊंचा, और दूसरा जो सेवाएं कर रहे हैं उससे देख करके लोगों को प्रेरणा मिल रही है।
जी।
इसलिए कहावत है कि जैसा कर्म मैं करूँगा मुझे देख सब करेंगे।
जी।
तो जैसे डबल लिफ्ट हो गई सेवा की, एक तरफ सेवा से भाग्य बना और दूसरी तरफ सेवा से अन्य आत्माओं को सीखने को मिला।
हाँ जी। हम्म, हम्म।
तो जब डबल सेवा हो रही है, एक साथ हम डबल सेवा कर रहे हैं, तो डबल लिफ्ट का काम ये करती है, ये हमको और आगे से आगे बढ़ाती है।
जी। हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं सेवा कर रहे हो तो सेवा से भाग्य भी बन रहा है, तकदीर भी ऊंची हो रही है और साथ साथ दूसरों को प्रेरणाएं भी मिल रही हैं।
सब परमपिता परमात्मा ब्रजेंद्रा दादी जी से बात करते हुए कहते हैं कि बचपन से लौकिक में अलौकिक में श्रृंगार करती रही, तो श्रृंगार करते करते श्रृंगार बन गई। ऐसे है ना? तो सब ब्रजेंद्रा दादी जी के विषय में थोड़ा सा स्पष्ट करें।
ब्रज इंदिरा दादी बाबा की लौकिक में, दादा लेखराज की लौकिक में पुत्र वधू थी।
हम्म।
बाबा को दो बेटे थे। जो बड़ा बेटा था उसकी शादी ब्रजेंद्रा दादी के साथ हुई थी। तो ब्रजेंद्रा दादी को जब बाबा लाए अपने घर में तो बहुत अच्छा है, बाबा का तो बिजनेस था हीरे जवाहरात का, तो उसको बहुत अच्छे गहनों से सजाया। तो बाबा कह रहे हैं श्रृंगार करने का शौक जैसे बचपन में भी था, अभी भी ज्ञान रत्नों से श्रृंगार कर रही, क्योंकि एक धक से लोगों ने लौकिक श्रृंगार का त्याग कर दिया।
जी।
जब निश्चय हुआ भगवान आ गए हैं, पहला जो साक्षात्कार ब्रह्मा बाबा को हुआ, जब शिव बाबा की ब्रह्मा बाबा में प्रवेशता होती है, तो वो पहला साक्षात्कार दादी जी ने ही अपनी आंखों से देखा।
जी।
क्योंकि वो साथ रहती थी और बाबा सत्संग से उठे, एक पहला ही वो मौका था सिंध में जब सत्संग में बाबा गुरु के सत्संग में बैठे हुए थे, अचानक बाबा उस सत्संग से उठ गए।
और उठे तो कमरे में सीधा गए। तो ये भी सत्संग में बैठे थे पीछे, तो उनको संकल्प चला कि बाबा तो कभी गुरु के सत्संग से उठते ही नहीं थे, आज कैसे उठ गए, क्या हुआ, हो सकता है तबीयत कुछ नीचे ऊपर हो। तो दादी पीछे पीछे बाबा के गई और परमात्मा शिव की उनके तन में प्रवेशता हुई। लेकिन दादी जब पीछे आ रही थी तो कमरे पर देख कर के गेट पर खड़ी हो गई और उसने अपनी आँखों से वो पूरा दृश्य देखा। बाबा के ही मुख से आवाज़ निकलने लगी, निजानंद स्वरूपम शिवोहम शिवोहम, प्रकाश स्वरूपम शिवोहम शिवोहम। तो ये जो आवाज़ निकल रही थी वो दादी ने अपने कानों से सुना और उस दृश्य को देखा, कैसे पूरा कमरा लाल लाइट से भर गया, कैसे परमात्मा के उनके तन में प्रवेशता हुई।
जी।
तो एक साक्षी थी उस समय, बाबा को देख रही थी कैसे शिव परमात्मा का अवतरण हुआ। तो परमात्मा उस दृश्य को याद कर रहे हैं, बता रहे हैं दादी को मिलते हुए, देखो बचपन में भी जब आप आई इतना समीप रही, इतना श्रृंगार किया और अलौकिक रीति से जब बाबा में निश्चय हो गया तो एक धक से लौकिक श्रृंगार छोड़ा और ज्ञान रत्नों से श्रृंगार किया और दूसरों को कराना शुरू कर दिया।
जी।
वो दृश्य परमात्मा इमर्ज कर रहे हैं।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि परमात्मा महावीर महारथी बच्चों को सदा ही याद तो क्या करते, लेकिन समाये हुए रहते हैं। जो समाया हुआ होता है उनको याद करने की भी ज़रूरत नहीं। परमात्मा सदा ही हर विशेष रत्न को विश्व के आगे प्रत्यक्ष करते हैं। वैसे महावीर आत्माओं की इस विशेषता को थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि दादी जी को देख कर के बाबा के महावाक्य उच्चारण हो रहे हैं कि आपको याद करने की मेहनत नहीं करनी पड़ती, क्योंकि आपके तो नज़रों के सामने वो समाया हुआ है।
जी। जी।
तो जैसे आपको सहज है याद करना, ऐसे बाबा भी आपको इतना ही प्यार से याद करते हैं। तो याद करने की एक दूसरे को मेहनत करनी नहीं पड़ती।
जी।
इसलिए महावीर आत्माएं वो हैं जो स्वतः सहज परमात्मा की याद में निरंतर रहती हैं।
जी।
इसलिए दादी जी को बाबा कह रहे हैं कि आपको तो कोई मेहनत है ही नहीं याद करने की, क्योंकि नेचुरल वो बातें, वो दृश्य आपके सामने आते रहते हैं। तो आप सहज योगी हैं, निरंतर योगी हैं, आप परमात्मा को भी याद करती हैं और परमात्मा आपको भी याद करते हैं, आपको विश्व के आगे प्रत्यक्ष करेंगे।
जी। सब आगे परमात्मा निर्मल शांता दादी जी से बात करते हुए कहते हैं कि अपना यादगार सदा ही मधुबन में देखती रहती हो। यादगार होते हैं याद करने के लिए, लेकिन आपकी याद यादगार बना देती है। चलते फिरते सभी परिवार को निमित्त बने हुए आधार मूर्त याद आते रहते हैं।
तो आधार मूर्त हो। स्थापना के कार्य के आधार मूर्त मजबूत होने के कारण यह वृद्धि की उन्नति की बिल्डिंग कितनी मजबूत हो रही है, कारण आधार मजबूत है। सब दादी जी के विषय में थोड़ा सा बताएं।
निर्मल शांता दादी बाबा की लौकिक में बेटी थी और बाबा से बहुत सच्चा प्यार था और बाबा की आज्ञाकारी सपूत बन करके जो बाबा ने कहा उन्होंने किया बचपन से ही। तो दादी का यादगार जैसे मधुबन में कायम है और दादी को देखने से, उनकी स्थूल में भी सूरत देखने से ब्रह्मा बाबा का अनुभव होता था, ऐसा ही उनका फेस भी था।
जी।
तो बाबा कह रहे हैं आप आत्माएं इस यज्ञ की आधार स्तंभ हो और पिल्लर जितना मजबूत होता है, स्तंभ जितने मजबूत होते हैं, उतनी बिल्डिंग शक्तिशाली और बड़ी बन सकती है।
हम्म।
तो जो सेवाओं का विस्तार हो रहा है, इतनी अधिक विस्तार से विश्व के अंदर सेवाएं फैल रही हैं, उसका कारण है आप सब आधारमूर्त आत्माएं इतना निश्चय बुद्धि है, इतनी धारणा युक्त हैं, जो उनके आधार से इतना बड़ा कार्य यज्ञ का विस्तार को पा रहा है।
जी।
इसलिए बाबा निर्मल शांता दादी को देख करके यादगार के रूप में भी बता रहे हैं कि आपका यहाँ यादगार है मधुबन के अंदर, सब आपको याद करते रहते हैं और आप सब के लिए एक आधार मूर्त आत्मा हो।
बिल्कुल। सब परमात्मा दादियों से बात करते हुए कहते हैं कि हाथ में हाथ मिलाना अर्थात विचार मिलाना यही रास है। तो परमात्मा दादियों की यही रास देखते रहते हैं, अष्ट रत्नों की यही रास है। तो सब इस रास को एक तो हमने जाना कि जो परमात्मा के साथ आत्माओं की महारास है, परंतु आपस में भी आत्माओं की जो रास है इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
बाबा के अव्यक्त होने के बाद हमारी दादियों ने हाथ में हाथ दिया, माना एक ने कहा दूसरे ने माना, किसी को कोई ने किसी बात में कट नहीं किया, एक दूसरे को इतना रिस्पेक्ट दिया, इतना रिगार्ड दिया, जो पूरे यज्ञ को आगे से आगे बढ़ने में बहुत सहायता मिली, मदद मिली। क्योंकि हर एक जो भी निमित्त बनी आत्माएं, भले बाबा ने दीदी और दादी के ऊपर जवाबदारी रखी, उनको मुख्य रूप में प्रशासन का कार्यभार दिया, लेकिन दीदी और दादी ने अन्य दादियों को, जो बड़ी दादियां थी, जैसे निर्मल शांता दादी थी, ब्रजेंद्रा दादी थी, चंद्रमणि दादी थी, जानकी दादी थी, तो इन सब दादियों को दादियों ने साथ लिया। यह अष्टरत्न बाबा कह रहे हैं, जैसे आठ आत्माएं एक होकर के इस यज्ञ को संभालने के लिए निमित्त बनी और एक ने कोई बात कही तो दूसरे ने उसको माना, कट नहीं किया।
जी। जी।
परमात्मा कह रहे हैं जैसे हाथ में हाथ मिला करके चला जाता है, ऐसे ही एक की राय को दूसरे ने इतना सहयोग दिया, एक जैसे महारास होती है, हाथ में हाथ मिला करके ताल में ताल मिलाने से अच्छी रास होती है।
जी। जी।
तो ऐसे ही आप बच्चों ने जो यज्ञ की बड़ी दादियाँ बनी निमित्त, वो सब एक दूसरे को सम्मान दे करके, एक दूसरे की बात को रिस्पेक्ट दे करके इतना कार्य को आगे बढ़ा दिया। इसलिए परमात्मा कहते हैं ये अष्ट रतन हैं आप सब, और आठों मिलकर के एक महारास का एक दृश्य कर रहे हैं, जैसे हाथ में हाथ मिला करके चल रहे हैं, संस्कार भी मिला रहे हैं, विचार भी मिला रहे हैं, और यज्ञ को निर्विघ्न रूप से आगे बढ़ा रहे हैं।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे हम अपनी स्थिति को एक रस बनाएं और यज्ञ के आदि रत्नों के जीवन से प्रेरणाएं लेकर आगे बढ़ें। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि कुछ भी हो जाए, कैसी भी बातें आएं, परिस्थितियां आएं, प्रकृति के विघ्न आएं, परंतु हमें एक बाप दूसरा न कोई, स्थिति में सदा अटल रहना है। परमात्मा ने कहा कि ईश्वरीय सर्व प्राप्तियां करने का आधार है एक परमात्मा से सर्व संबंध जोड़ना। परमपिता परमात्मा ने कहा कि हमें ये सदा स्मृति में रखना है कि जो कर्म हम करेंगे हमें देख और करेंगे। यह डबल अटेंशन हमें डबल लिफ्ट की प्राप्ति कराएगा। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, सर्व संबंधों की डोर एक परमात्मा से ही क्यों? अगर एक भी संबंध कम होगा तो हलचल होगी। सर्व संबंध हैं तो सर्व प्राप्तियां हैं, सर्व संबंध नहीं तो कोई ना कोई प्राप्ति की कमी रह जाती है। परमात्मा प्रीति की रीति, कुछ भी हो जाए, चाहे माया के तूफान आए, भिन्न भिन्न बातें आए, प्रकृति के हलचल का नजारा हो, लौकिक अलौकिक संबंध के सरकमस्टांस हो, मन के संकल्पों का तूफान भी हो, तो भी एक बाप दूसरा ना कोई, इस संबंध को निभाना है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।